पैरे बच्चो चलिए आईए हम लोग क्लास टेंथ के मैथ सब्जेक्ट को NCIP की किताब से पढ़ना स्थार्ट करते हैं जैसा कि पैरे बच्चो हम लोग पिछले दिन एकसरसाइज 4.3 के कोश्चन को डिसकस किये थे कोश्चन नमबर 7 तक के चलिए आजे आधे असठार्ट करते हैं कोश्चन नमबर 8 से सौलूशन कोश्चन नमबर 7 तक के प्रेवियस वीडियोस में प्रेवियस क्लास में पिछले क्लास में हम लोग पढ़े रहे कोश्चन नमबर 8 देखते हैं एक रेल गाड़ी एक समान चाल से 360 km की दूरी तै करती है यदि यह चाल 5 km प्रती घंटा अधिक होती तो वह उस यात्रा में 1 घंटे कम समय लेती तो रेल गाड़ी की चाल ग्याद कर रहा है प्यारे बच्चों रेल गाड़ी की चाल हमें ग्याद कर रहा है जमकि उसका दूरी दिया हुआ है तो आपको जो चीज ग्यात करना होता है उसको आप मन लेजे कि माना की माना की रेल गाड़ी का चाल बराबर रेल गाड़ी का चाल बराबर 1 km प्रती घंटा हम 1 km प्रती घंटा में का है माना है प्यारे बच्चों क्योंकि दूरी जो है किलो मिटर में दिया है समय जो है घंटा में दिया है ठीक है अच्छा चाल तो हम खुद से माने है और फिर लिखेंगे कि दिया है हमें क्या दिया है भाई तो दूरी बराबर दे दिया है कितना 360 किलो मिटर ठीक है तो अब हमको जब 4 हम अपने से x मान लिये हैं प्यार बच्चों और दूरी दिया है 360 तो समय बराबर हम लोग को ने फर्मूला याद है कि समय बराबर क्या होता है तो दूरी बटा में 4 होता है न तो दूरी कितना है 360 उपर देखने 360 चाल कितना माने है x तो पहला वाला समय कितना लगेगा तो दूरी बटा में 4 यानि कि 360 बटा x फिर लिखेंगे पुन पुन क्या बोल रहा है सवाल पढ़िएगा लिखता है कि यदी चाल 5 किलो मेटर प्रती घंडा अधिक होती अधिक होती का मतलब प्यारे बच्चों क्या अधिक का मतलब होता है जादा ठीक है और जादा कब होगा जब हम लोग जोड़ेंगे तब न जादा होगा तो बोल रहा है कि यदी चाल 5 किलो मेटर अधिक होती तो यानि कि यदी चाल पांच किलो मीटर प्रती घंटा अधीक हो तो यनि कि अगर पांच किलो मीटर अधीक हो गया चाल तो अब नया चाल कौन सा हो गया पहले का तो एक्स माने है तो अब हो जाएगा एक्स पलस पांच किलो मीटर प्रती घंटा इपांच कहां से है प्यार बचों तो सवाल में ही लिखा है कि चाल को कितना अधिक करना है 5 किलोमेटर पृती घंटा अधिक कर देना है का मदले वे हुआ कि एक्स जो माने हुए थे उसमें पांच को एड़ कर देना है प्यारे बचो अब पहले वाला दूरी तो वही कवा ही रहेगा क्योंकि दूरी तो फिक्स है, सवाल में दिया ही है दूरी, तो अब हम बोल सकते हैं कि ये तो समय है, फिर निकालिए अब समय कितना लग जाएगा, तो फिर से समय बराबर दूरी बटा में चाल होगा ना, प्यारे बिचों, आपको कुछ प्रैक्टिस देखें, मैथ एक प्र प्रैक्टिस करेंगे, उतना ही ज्यादा आप चीजों को सीख पाएंगे, तो बोला जा रहा है कि इसमें कितना समय लगेगा, तो अगर दूरी कितना है, 360, और नया वाला चाल कितना आया, एक्स प्लस पांच, आप देख पा रहोंगे, कि हमाले पास दूर्दू को समय में एको चाल को एक्स मानने पर समय में निकला 360 बटा एक्स, और एको निकला समय बराबर दूरी बटा चाल कब, जब चाल जो है 5 ज्यादा हो जाता है तब, तब सवाल क्या बोला, कि ऐसा करने से यात्रा में एक घंटा कम समय लगता है, तो प्यारे बच्चों, एक घंटा कम स खंटा हुआ जब कभी भी बोलता है कि समय एक घंटा कम लगे एक घंटा जादे लगे का मतलब है हुआ कि पहले वाला समय तो आप लिखेगा उसके नीचे इसके नीचे आप लिखेगा प्रश्म से प्रश्म से क्या बोलता है कि समय का एक घंटा का अंतर हो जाता है तो पहले का समय कितना है 360 बटा एक्स और फिर कितना समय लगा तो 360 बटा एक्स माइनस 5 ये दोनों का अंतर कम समय कम का मतलब कोची अंतर ना ये दोनों का अंतर मिल गया कितना एक प्यारे बच्चों यह सवाल में बोला था यानि सबसे पहले सवाल से ही सब कुछ हम लोग निकाल रहे हैं एक समाने तो समय हो जाएगा 360 बटा एकस जब चाल को बढ़ा देंगे तब हो जाएगा 360 बटा एकस प्लस पांच फिर बोला सवाल में कि दोनों समय का अंतर यानि कि कम समय लगता है एक घंटा तो इसलिए पहले वाला समय में से दूसरे वाला समय को माइनस कर देने से कितना answer आना चाहिए उसका value एक आना चाहिए यह क्योंकि स्वाल में दिया हुगा है अब प्हेरे पर तो करना क्या है 360 x plus 5 इसको से इसको गुना कर देंगे और x plus 5 तो x plus 5 पुरा कर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा 360 को x ते गुना करेंगे 360 बराबर में x यहाँ पर देखिए तो 360 x पलस 360 को 5 से गुना किजिएगा तो कितना आ जाएगा 1800 ठीक है अब इसको हम लोग गुना कर दें तो 18 स्वाल गया अब फिर माइनस 360 x बटा कितना तो x स्क्वार पलस 5 x बराबर इस एक को एक बटा एक लिख सकते हैं तेरमेंचे हम क्या होगा तो यह वाला पलस में और यह वाला माइनस में दोनों खतम हो गया तो अब हम तिर्षा तिर्षी भी गुना कर सकते हैं तो इसको इसको तिर्षा तिर्षी गुना करेंगे तो देख पार होंगे x स्क्वार पलस 5 x को 1 से गुना करेंगे तो x स्क्वार पलस 5 x होगा और बराबर में कितना 1800 को x से गुना करेंगे तो प्यारवच्यों क्या बनेगा X-square plus 5X इसको इधर लाएंगे तो माइनस 1800 बराबर में कितना? 0 अब यहां से आप ये निकालेगा कि मूलो का आस्तित्व है कि नहीं है अब लिखेगा कि A का वेलू कितना? तो 1 B का वेलू कितना? तो X के बदलौला 5 प्लस में और वह वाइनस को नहीं लेना है जो प्लस वाला आएगा उसको नहीं लना है और आप खुद से इसको match किजिएगा, खुद से बनाने का प्रयास किजिएगा चलिए अगले question की तरह बढ़ते हैं, question number जो है, को कौन सा? question number 9 अब question number 9 में क्या बोल रहे हैं? जरा उसको हम लोग देखेंगे question number 9 क्या बोल रहा है? question number 9 अगर आपके पास किताब है, तो किताब दिखा लिजिए question number 9 बोल रहे है, दो पानी के नल, एक साथ एक होज को नो पुर्णांग तीन बटा आठ घंटा में भर सकते हैं, ठीक है? यानि कि दूग वो पानी के नल है, और उसको एक उट तंकी में छोड़ा जाता है, ठीक है? फिर बोल रहे हैं, बड़ा ब्यास वाला नल को भरने में कम ब्यास वाले नल से दस घंटा कौन समय लगता है? देखिए, अब बात को समझेगा, यहाँ पे एक होज है, होज का मतलब तंकी है, ठीक है? यहाँ पे एक तंकी है पैरबचों और इसमें दो तरह का नल खुलता है, दो तरह का नल खुलता है, एक ये हो गया, फिगर से समझेए, हलांकि फिगर मैट में बनाना जरूरी नहीं है, ठीक है, और एक और नल खुलता है, इस तरह कैसा है, आप देख पा रहूंगे, यहाँ से एक होज है, होज बने टंकी, नाद, कुछ कह दिजिए, जिसमें आमनों पानी भरते हैं नल से, ठीक है, अब इसमें बोल रहा है, कि दूगो तरह का नल से भरा जता है, एक होज है, और उस होज को भरने में दूगो नल का यूज किया जाता है, प्यारे बच्चों, एक कम ब्यास वाला नल है, कम ब्यास वाला का मतलर एक पतला पाइप वाला नल है, और एठो ज्यादा ब्यास वाला नल है, देखरें, यह ज्यादा ब्यास बड़ा ब्यास वाला है, और यह कम ब्यास वाला नल है, ठीक है, अब यह मालें जिए, कि यह है बड़े ब्यास वाले नल तो एक होज है और इस होजबें दो नल की सहयता से इसमें पानी भरा जाता है फिर क्या बोल रहा है कि टोटल समय लगता है कितना सवाल में दिया है दिया है कि कुल समय लगता है कितना है दिया है दोरों को पुरा पुरा फुल फुल भरने में कितना टाइम लगता है भरने में लगा कुल समय भरने में लगा कुल समय दिया हुआ है कितना दिया है टोटल टाइम तो टोटल टाइम हमें दे लिया है 9 पुर्नांग 3 बटा 8 घंटा ठीक है यानि कि 9 वर्थे 72 72 और 3 75 बटा 8 घंटा ठीक है इतना यानि कि टोटल जब पतला वाला नल को भी चालू करते हैं और मुटा वाला यानि कि बड़े ब्यास वाला नल को चालू करते हैं तो टोटल टाइम केतना लगता है इस होज को तंकी को भरने में तो 9 पुर्नांग 3 बटा में 8 यानि कि 9 वटे 72 और 3 75 बटा 8 घंटा का टाइम लगता है फिर सवाल जरब फिर क्या बोलता है कि बड़ा ब्यास वाला नल को भरने में कम ब्यास वाले नल से 10 घंटा कम समय लगता है प्यारे बच्चों कम ब्यास वाले नल से 10 घंटा कम समय लगता है किसको बड़ा ब्यास वाला नल है तो बिल्कुल सही तो आप यहां पे लिखेगा माना की कम ब्यास वाले नल द्वारा भरने में लगा समय बराबर एक्स घंटा यानि कि हम ऐसा मान रहे हैं कि जिसका ब्यास कम है उसको कर घंटा लग रहा है एक्स घंटा तो इसलिए बड़े ब्यास वाले नल द्वारा भरने में लगा समय कितना तो सवाल बोला कि जित कम ब्यास वाला नल को एक्स घंटा लगेगा तो बड़ा ब्यास वाला को कितना लगेगा और 10 कम लगेगा यानि कि X-10 घंटा लगेगा समझ में आ रहा है प्यारे बचों जब भी हम लोग ये काम करें तो कम ब्यास वाले से कम लग रहा है तो हम कम ब्यास वाले को X मानेंगे ठिक है अगर आप चाहते कि बड़ा ब्यास वाला तो नहीं जिससे बोला जाता है यहांपे बोला गया है कि बड़ा ब्यास वाला जो नम है कम ब्यास वाला से 10 कम लगता है 10 घंटा कम लगता है तो हम कम ब्यास वाला को मानें है X तो बड़ा ब्यास वाला कितना होगा 10 कम होगा यानि X-10 तौर इसी तरिके से अब हम लोगों का ये आइडिया लग गया चलीजुड अब अगर ये तो टोटल टायम हो गया, अब हम जरा ये बात कर लेते हैं, टोटल समय तो एकस गण्टा लगेगा न, लेकिन ये एक गण्टा में कितना भरतेगा, तो एक घंटा में एक बटा एक समरेगा तो जरह हम इसको अब लिए लिखना चाहते है फिज़र को मिटाते है अब एक कम ब्यास वाले नल द्वारा एक घंटा में भरा भाग एक घंटे में भरा भाग अगर हम बात करें तो एक घंटा में कितना भरेगा तो इसको पलट देंगे यानि कि 1 बटा x ठीक है और एक घंटे में बड़ा ब्यास वाला से निकालते है बड़े ब्यास वाले नल द्वारा एक घंटे में भरा भाग कितना होगा तो इसको पलट देंगे यारी कि 1 बटा x-3 ये कितना भाग भरेगा तथा कुल समय कितना लग रहा है कुल समय इतना लग रहा है तो इसलिए कुल भाग मेरा कितना हो जाएगा कुल भाग एक घंटे में एक घंटे में भरा कुल भाग कितना हो जाएगा कुल भाग निकाल रहा देखिए कि कितना आफिर पुरा अगर टंकी जितना रहेगा उसका कितना भाग भरेगा तो कुल भाग निकालने के लिए जो कुल समय लग रहा है उसको परटना पड़ेगा जैसे की सब कपल्टे है न वैसे ही eight बटा 75 हो जाएगा थीक है तो आप बता कि एक घंटा में भरा भाग कुम व्यास वाला नल ले रहा है एक बटा एक्स और बड़ा भाव व्यास वाला नल एक घंटा में कितना बढ रहा है एक बटा मेंज 10 और टोल ब्ल बहाग कितना है उसको पलटना पड़ता है फिर लिखेंगे प्रस्ट से प्रस्ट से क्या लिखेंगे कि टोटल कुल भाग ना आठ बटा पच्छतर है तो कम ब्यास वाला भाग और ब्यास वाला भाग दुनों को एड़ कर देंगे तो कुल भाग निकल जाएगा यारी कि 1 by x पलस 1 by x-10 बराबर कितना प्यार बच्छो आठ बटा में 75 जरा इसको लोग एलसियम लेते हैं तो x और x बटा माइनस 10 का एलसियम कितना हो जाएगा तो एलसियम हो जाएगा इतना अब x से तो x कटेगा तो यहां बच क्या जाएगा x-10 पलस इससे यह कटेगा तो यहां क्या बचेगा तिर्फ x बराबर 8 बटा 75 फिर क्या लिखेंगे तो x और x मिलके हो गया उपर 2x-10 फिर मेंचे x x को गुना करेंगे तो x square और x को माइनस 10 से माइनस 10x बराबर 8 बटा में 75 अब इसको लोग तिरचा तिरची गुना करा सक हैं मतलब प्यारे बच्चो कि 75 को इससे इसको इससे तो कुल मिलाकर हमें अब क्या निकल जाएगा वह जड़ा देखते हैं तिर्शा तिर्ची गुना करेंगे तो 75 को 2 से गुना किजिए तो कितना हो जाएगा देड़ 100x माइनस 75 को 10 से साड़े 700 आठ को x सक्वार के साथ तो 8x सक्वार आठ को माइनस 10x के साथ माइनस असी x ठीक हैं अब हम क्या जानते हैं कि समको एक साड ले जाए ये और एक तरफ 0 बनाई ए तब आए द्विग हाथ समिकरन नजर आएगा तो यहां पर हो जाएगा जीरो इधर कर लेते हैं 0 तो यह वाला उधर जाएगा तो पलस में 1.500 एकस हो जाएगा यहां पलस है तो उधर जाएगा तो कोची हो जाएगा पलस और यह दूर तो पहला ही से उधर है यानि कि 8x स्क्वार माइनस असी इस लिए प्यार बच्चों हम यहां पर लिख सकते हैं कि प्यार बच्वार को पहले लिखा जाता है तो एकस और वाला यह है तो populaxim और माइनस को पाचास और माइनस अससी तो माइनस 203 एकस अभी पलस में कितना साड़ है 700 बराबर कितना 0 ऐएए आप यहांसे देख बार होंगे, कि हम लोगों को यह चीज मिल दिया, अब यहांसे आपको करना क्या है, A का वेलु यहां पर क्या हुआ, प्यारे बच्चो, 8, B का वेलू कितना हुआ, तो माइनस 230, और C का वेलू कितना हुआ, आप यहां से पहले D निकालिए और फिर X का मान निकाल देजे माइनस B पलस माइनस रूट D बटा 2 माइनस B पलस माइनस रूट D बटा 2 ऐसे पैर बचो जब आप इसको स्वाल्व किजिएगा तो जो कुछ भी आंसर आएगा तो हमें किसका भालू लेना है जो हमेशा पलस वाला का वेलू आएगा फिर क्या बोलना था नमामे कि परतेक द्वारा अलग-अलग होज भरने में लिया गया समाई गया किजिए जब आप इसको एगो को पलस में आंसर आएगा आवेगो का माइनस में आंसर आएगा तो माइनस वाला नहीं लेना है ठीक है माइनस में आपका आएगा 33 और सारे वो का आएगा 44 देख लिए जगा solution करके कि कितना आता है और माइनस 33 चार पहल इसका नहीं आएगा ओसार अगले वाला का आएगा इसका नहीं आएगा, मतलब हम कुछ आप ऐसी बता रहे हैं, तो माइनस वाला का नहीं लेंगे, प्लस वाला का लेंगे, तो प्लस वाला जो हो जाएगा, एक्स का मान हो जाएगा, और एक्स का मान किसका मान है, कम ब्यास वाला का न, तो बड़ा ब्यास वाला का क्या करेंगे उसमें से 10 घटा देंगे, ठीक है, क्योंकि x-10 हम लोग लिये थे, तो इस तरीके से आप इसका solution कीजिएगा, हम अधूरा छोड़ रहे हैं, question द्विघात समिकरन लाके और छोड़ दे रहे हैं, आपके लिए आप जरूर इसको पूरे तरीके से solve कीजिए, चलिए आएए आग दस्वा नमबर भी, पढ़ते हैं दस्वा कोश्चन क्या बोलता है, मैं सूर और बैंगलोर के बीच 132 किलोमेटर यात्रा करने में, एक्सप्रेस रेल गाड़ी सवारी गाड़ी से एक घंटा कम समय लेती है, यदि एक्सप्रेस रेल गाड़ी की औसप्चाल सवारी अधिक है, तो दोनों रेल गाड़ी की और सचाल ग्याद कीजिए, देखें, अब बोलके रहा है, कि इसमें 1300 किलोमेटर तो दिया है दूरी, और इसमें दूगो जो है, रेल गाड़ी है, एक का नाम है एक्स्प्रेस रेल गाड़ी, और यो का नाम है सवारी गाड़ी, ठीक तो अब दूरी वही का वही रहेगा मतलब 132 का 132 ही रहेगा अब बोल क्या रहा है कि एक स्पेस जो रिल गाड़ी है सवारी गाड़ी से औस चार से 11 किलोमेटर अधिक लेती है तो आप मान लेजिए सवारी गाड़ी को मान लेंगे कितना X तो जब सवारी गारी को X मान लेंगे या फिर किसी को भी हम लोग मान चकते हैं तो आप इस सवाल में करिए क्या कोशन नमबर 10 में तो माना की सवारी गारी का जो ओसत चाल है वो X किलोमेटर है माना की सवारी गारी का ओसत चाल कितना किलोमेटर प्रति घंटा है तो एक किलोमेटर प्रति घंटा हम इसको अपने से माल लिया है कि उसका जो चाल है वो कितना है प्यारे बच्चों एक किलोमेटर प्रति घंटा है फिर सवाल क्या बोल रहा है कि दूरी तो दिया ही हुआ है यानि कि दूरी हमें दे दिया है कितना बैर बच्चों टोटल दूरी जो है मैसूर से लेके बंगरोर तक 132 किलो मिटर दिया हुआ है तो जब हम लोगों को दूरी दिया हुआ है तो समय नहीं निकाल लेंगे समय बराबर फार्मूला जैसा कि हम लोग अठ्वा कोश्चन में किये यह दूरी बटा में चाल ठीक है तो दूरी कितना 132 चाल कितना एकस ठीक है यह तो ओगिया कंफर्म अच्छा अब फिर से सवाल क्या पूल रहा है कि अब की बार जो है यह एक्सप्रेस गाड़ी है और एक्सप्रेस गाड़ी का जो ओसद चाल है वो 11 किलोमेटर प्रतिघंटा अधिक है तो हम सवारी गाड़ी से यह गाड़ी अधिक है तो सवारी को माने है एक्स तो एक्सप्रेस गाड़ी का ओसद चाल कितना होगा अब एक्सप्रेस रेल गाड़ी का इस लिए यहां पे समय कितना होगा तो सवाल में बोलगा है कि एक्स प्रेस का जो ड्रेल गाड़ी का चाल होना होना चाहिए उस सवारी गाड़ी mom ब suppressed माद म पलता होना चाहिए तो एक्सप्रेस की हम वा को एक्सप्रेस कीलो मिटर कॉप्ति कहने आप दूरी तो कमो के लिए इसलिए यहाम पर समय कितना हो जाएगा समय बराबर दूरी बटा में चाल तो दूरी तो वही रहेगा तो दूरी कितना 132 बटा में कितना चाल कितना है तो चाल है X पलस 11 तो आप इन चीजों को देखिए तेर बचों क्या पता चल रहा है कि पहला वाला केस में 132 बटा X का समय लग रहा है दूसरा वाला में लग रहा है 132 बटा X पलस 11 और फिर बोला जा रहा है कि दोनों में एक घंटा कौन समय लगता है तो वही हम पिछला सवाल में जैसे किये थे एक घंटा कौन समय लगता है तो पहले कितना समय लग रहा है प्रश्न से लिखिए प्रश्न से पहले समय लग रहा है 132 बटा X और माइनस कर देंगे बाल वाला समय 132 बटा X पलस 11 तो जब 11 तो बराबर कितना एक घंटा कम समय लग रहा है तो बराबर एक ठीक है अब यहां पर हम लोग देख पारे होंगे कि इसको किसको एलस्यम लिया जाए तो X और X पलस 11 खा एलस्यम ले लिजिए आप तो X पलस X पलस 11 का यहां से X से X तो कट जाएगा तो 132 को गुना करना पड़ेगा X पलस 11 से और X पलस 11, X पलस 11 कट जाएगा तो 132 को गुना करना पड़ेगा X से बराबर एक तो यहां पर आप देख पारे होंगे इसको गुना किजे तो 132 X और 132 X को आएगा 145 दो इसको अगर 11 से गुना किजेगा तो 1452 आएगा और माइनस 132 X बटा X को X से X स्क्वार, X को 11 से 11 X बराबर लिख सकते हैं बटा एक आप देखिए तो 132 X प्लस में है 132 X माइनस में है तो कट गया उपर क्या बच रहा है तो 1452 को X से गुना करेंगे तो 1452 होगा तिर्षा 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 गुना करेंगे तो यहां cross multiplication करेंगे तो क्या बनेगा X स्क्वार पलस 11X बराबर 1452 इधर प्लस में है इधर आएगा तो किस में होगा माइनस में होगा प्यारे बच्चों तो हम लोग यहां से लिख देंगे X स्क्वार पलस 11X माइनस 1452 बराबर में 0 अब यहां से तो आप खुद solve कर सकते हैं कि A का value कितना है प्यारे बच्चों 1, B का value कितना है प्यारे बच्चों 11, C का value कितना है माइनस 1452 अब यहां से अफ D निकाल लिएगा B square minus 4AC फिर उसको हम लोग को X का value minus B plus minus root D बटा 2A अगर B का मान जितना आएगा अगर उसका पुरा पूरा वर्ग मूल निकलेगा तो निकाल देना है अगर पुरा पुरा वर्ग मूल नहीं निकलेगा तो उसको ऐसी छोड़ देना है ठीक है, और इस फर्मुला से जब चलियेगा तो A गो आएगा plus में आंसर और A गो आएगा minus में आंसर तो जो minus में आएगा उसका value नहीं लेना है, जो आएगा plus में वही हो जाएगा x का मान ठिख है अब एक सका मान कुछ भी आ जाएगा तो उसे का मान हो गया सवारी गाली me सब्समारी गालना है कि इसवी एक्स बंध मृल जैएगा सबारी गाली का है तो सब्समारी गालने है एकस में 11ग जोड़ देना है तो एकस कमान जयतना आएगा उसमें पलस 11 कर देजएगा हूँ हो जाएगाbabर एकसप्रेस का यानि कि कहने का दार मतलब है कि जब कभी भी माइनस में आता है वह सही आमसर नहीं होता है हम लोगों को चलना होता है इस से जब इसका एक्स का माहन हो जाएगा कुछ तो उसमें हम लोग आइड कर देंगे तो इस तरीते से प्यारे बच्छों हम लोग को सलूशन करेंगे चलिए इस इक्सरसाइज का एक सबसे लास्ट कुर्षन बचा हुआ है क्योंकि इस चैप्टर में इस इक्सरसाइज में प्रोटल 11 कुर्षन है तो इस गारमा कुर्षन देखते हैं कुर्षन पर यह क्या बोल रहा है दो वर्ग के छेत्रफल का योग 468 मीटर स्क्वार है प्यारे बच्छों जरभ्यान से समझे हम लोगों को यारा सावाल में दूगो वर्ग दिया है ये गो वर्ग ये है और ये गो वर्ग वर्ग का मतलब समझते है ना जिसका चारोग वर्ग तो दूगो वर्ग है और इसका छेत्रफल जितना आएगा इसका छेत्रफल जितना आएगा दोनों का छेत्रफल जो है जोडेंगे तो 468 आना चाहिए तो इसको में माल लिए जाए कि भूजा को हमाल लिए ए मिटर भूजा कितना है ए है और इसका भूजा माल लिज हो एक दूसरा वरग आप एक्सिन के माना की पहले मर्ग का भूजा और इसको कर दुजिए एक्स और इसको आइक कर दिजे y, कि इसका भूजा हम y माने है, तथा दूसरे वर्ग का भूजा माने है y meter, ठीक है, यानि पहला का भूजा माने है x meter, और दूसरे वाला को माने है y meter, तो प्यारे बचों को जानते हैं कि वर्ग का छेत्रफल कितना होता है भूजा का स्क्वार होता है तो अब पहले वर्ग का पहले वर्ग का मतलब कुंची फरस्ट वाला पहले वर्ग का छेत्रफल तो पहले वाला वर्ग का छेत्रफल का फर्मूला क्या होता है भूजा का स्क् टुबार का मतलब प्यारे बच्चों कॉंची बूजा तो पहला वाला का X मारे हैं तो यहां हो जाएगा 100 स्क्वाइल ठीख है दूसरे वाले डूसरे वर्ग का छ्छेतरफल हम छ्षेतरफल क्यों निकाल ह it पैरे बच्चों क्योंकि सवाल में बोल रहा है पहला वला का छेतरफल और दूसरा वला का छेतरफल दोनों को जोडने पर कितना आना चाहिए दोनों को जोडने पर 468 आना चाहिए तो दूसरा वला वल्ग का छेतरफल निकालेंगे तो वहाँ पे भी भूजा स्क्वार होगा के नहीं क्योंकि वर्ग का छेत्रफल हमेशा होता है भूजा square लेकिन प्यारवचों यहां हम भूजा कुछी माने हैं दूसरा में Y न तो यहां हो जाएगा Y का square केलिया रहां तक यानि कि वर्ग का भूजा हम खुद से माने हैं दूगो छेत्रफल दूगो वर्ग था तो उनों में हम अलग-अलग चीज माल लिए दूनों का छेत्रफल एवो के छेत्रफल आया X स्क्वार और एवो के आया Y स्क्वार अब हम यह बोलेंगे प्रश्ण से हम फिगर अभी छोड़ रहें आप फिगर सुरू बार में ही प्रश्ण से यह बोल रहा है कि कूल छेत्रफल केतना है कूल छेत्रफल 468 मिटर स्क्वार है मतलब कुंची मतलब की फॉस्ट वर्ग का छेत्रफल कूल का मने कुंची हुआ कि फॉस्ट वाला और सेकेंड वाला दूनों के जोड़ने पर चासर वर्ग सकते हैं कि फॉस्ट राबर में कितना चार सो और सट आप निकाले है और और दोनों के जोड़ने से 466 मीटर स्क्वाइर आ रहा है इसको आप समीकरण एक बना देजिए कोई दिकत नहीं है चलिए यहां तक तो हो गया अच्छा हम फिगर को नहीं मिटा है क्योंकि फिगर से और कुछ हमको समझना है आप इतना चीज़ और बार-बार हम चीजों को मिटा कर और फिर उपर लिख रहे हैं तो आप इन चीजों को उसके नीचे ही लिखते चलिएगा ठीक है ना फिर सवाल में क्या बोला यहां तक तो हो गया कि कुल छेतरफल जो है इतना है यदि उनके परिमापों का अंतर केतना है वाई 24 मिटर है परिमापों का अंतर 24 मिटर है तो दोनों वर्गों की भूजा ग्याद कीजिए मने कि X का मान निकालिए और Y का मान निकालिए इस सवा अब बढ़ का फिरा है भरी परिमाप को यह होता है तो वर्ग का परिमाप बोले चाहे परिमिती बोले बात जो है से मैं और वर्ग का परिमिती का फर्मूला होता है चार गुना भूजा क्या होता है चार गुणा भूजा अब हम यह बोल रहे हैं कि अब क्या करना है तो अब यह बोल रहा है कि इसका भूजा तो माने है एक सना तो इसलिए अब फर्स्ट वर्ग का परिमाप निकालना चाहें परिमाप या फिर परिमिती दोनों एक होता है फर्मुला कुछ ही होता है चार गुणा में भूजा तो पहला वाला वर्ग का भूजा हम कितना माने है एक सना तो पहला वाला वर्ग का परिमाप कितना हो जाएगा चारेक्स चारे वाला सेकेंड वर्ग का परिमाप तो कोई भी वर्ग रहे वर्ग का परिमाप का फर्मूला होता है चार गुने भूजा फर्मूले होता है चाहे वर्ग का परिमिती तो सेकेंड वाला का निकाल रहे तो सेकेंड का भूजा कितना है वाई तो इसका हो जाएगा फोर वाई फोर इससे बोल रहा है प्रश्न में कि जब परिमाप में से घटाया जाना परिमाप का अंतर हमको चोबिस दिया है समझ रहे बात ना चलिए समझ नहीं रहोंगे फिर से हम समझा देता है पुनह प्रस्ण से पुनह प्रस्ण से दुबारा प्रस्ण से यह हमको पता चल रहा है कि परिमापों का अंतर तो परिमापों का अंतर प्यारे बच्चों का मतलब गोंची कि पहला परिमाप में से दूसरा परिमाप को घटाएंगे तब हमको 24 आना चाहिए तो यहां पर फिर से प्रस्ण में बोला है कि परिमापों का अंतर बरावर में केतना आना चाहिए? 24 ठीक है? अब परिमापों का अंतर को मने कोची? अंतर मने होता है घटाओ माइनस, दूसरा वाला परिमाप केतना है, 4y, तो यहीं न हो गया परिमापों का अंतर, परिमापों का अंतर का मतलब, पहला वाला वर्ग का परिमाप, माइनस में, दूसरा वाला वर्ग का परिमाप, तो इसको घटा दिए, और घटाने के बाद केतना आ गया, 24, ठीक है, अब करना क्या है हम लोग जानते हैं कि यहां से जो कुछ भी गुना होता है उधर जाता है तो कुछ ही में हो जाता है भागा में हो जाता है X-Y बराबर 24 भागा 4 यह 4 भागा में चल जाएगा तो 4 चक 24 तो X-Y बराबर कुछी आ गया? 6 आ गया तो इसलिए X बराबर इधर माइनस में Y है तो उधर जाएगा तो कुछी में हो जाएगा 6 पलस Y हो गया यानि कि X का मान केतना आ गया प्यारे बच्चों 6 पलस Y ठीक है? अब इसको मान लेना है समिकरन 2 समिकरन 2 मान लेना है अब करना क्या है? यहां लिखना है क्या लिखना है? समिकरन 2 का मान समिकरन 2 का मान एक में रखने पर एक में रखने पर प्यारा बैचू, समीकरन 1 कोजी था, तो समीकरन 1 था, x² प्लस y² पराबर 468 यही था, अब इसमें हम लोग x के जगा पे कितना रखेंगे, 6 प्लस y, तो यहाँ इस x के जगा पे रखेंगे, 6 प्लस y का हॉल स्क्वार प्लस y का होल स्क्वार है, अब हम लोग जानते हैं यहां पे a प्लस b का hall square का फर्मुला तो a square का मतलब 6 का square प्लस 2ab तो 2 a के जगह पे 6 b के जगह पे y प्लस फिर से y square और y square अब यहां पे दूगो y square कहां से है तो a plus b का hall square पे तोड़े तो a square प्लस 2ab प्लस b square आया y के जगह पे और अल्रीडी पहले ही से y square था तो इसको हम पहले ही से y square रख दिये बराबर में कितना 468 468 चलिए फिर से उपर से मिट आते हैं और फिर से देखिए क्या होता है अब आप देख पा रहोंगे y square और y square को एक साथ जोड़ खटाओ किसी हैगा तो कितना आ जाएगा 2y square और y वाला कितना हो जाएगा तो छोदुनी के 12y और इधर कितना है 6 square 36 अब इधर plus में है तो इधर आएगा तो कुछ ही हो जाएगा minus 468 उधर बच जाएगा 0 इसलिए हम बोल सकते हैं कि 2y square plus 12y और इसको इसको करेंगे तो minus में आ जाएगा कितना 432 बराबर में 0 प्यारे बचों यहां से a का वैलू 2, b का वैलू 12, c का वैलू minus 432 तो यहां से आप निकालिएगा d का मान बिबेचक और d का जब मान निकल जाएगा तो y का मान लिखेगा तो कि y में नहीं है हम लोगों का तो इसलिए y बराबर minus b plus minus root d बटा 2 है अब y का मान कौन सही होगा, कौन गलत होगा तो जब इसका निकालेगा तो y का मान दूग आएगा यह प्लस में अब यह वो minus में ठीक है तो minus वाला ने लिलना है y का वैलू जो plus में आएगा वही हो जाएगा y के मान ठीक है y का मान मन कौन ची? दूसरा वाला वर्ग का भूजा माने थे ना तो यह दूसरे वर्ग का भूजा आजाएगा और हमको x का मान निकालना है तो फिर से आप चलेगा समिकरन दूसरे आप कोची से चलेगा समिकरन दूसरे समिकरन दू क्या है? तो 6 पलस y है और y का तो मान आप यहां रख दिजेगा और x का मान हो जाएगा यानि कि प्यemption करना क्या है? आप इसको solve दिजेगा अच्छे से तो यह दो पलस में आएगा यदो मैनस में आएगा पलस वाला का मान y हो जाएगा ठीक है? यह का मान पलस वाला हो जाएगा और जेतना y के मान आएगा उसको आप यहां रख दिजेगा समिकरन 2 से तब ना x के मान निकलेगा कहसे कि दूनों वर्ग का भुजा ग्याद करना है पहला वाला का भी और दूसरा वाला का भी तो y जब आप निकालती छोड दिजेगा तो खली दूसरा वाला वर्ग का भुजा निकला पहले वाला का तो नहीं निकला तो इसलिए पहला वाला का निकालने के लिए आप चलेगा किस से समिकरन 2 से और 2 से समिकरन तो 2 यही है x बराबर 6 प्लस y तो y का मान यहां रख दिजेगा अच्छो एड कर दिजेगा तो x का आंसर हो जाएगा तो प्यारे बच्चों यह exercise 4.3 NCRT मैट का द्विघात समिकरन का exercise 4.3 हम लोग पूरी तर इसके से खतम हो गया अब हम लोग अगले क्लास में अगले टापिक्स पर चर्चा करेंगे ताकि 4.4 का कोशन में कोई प्राबलम नहीं हो बन जाए ठीक है तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद